मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुना रहा हूं बाबा नीम करोली की अद्भुत कथाएं। अद्भुत कथाओं की श्रृंखला में आज हम आपको लिए चलते हैं लोहाघाट, जहां महाराज जी के अनन्य भक्त भुवन चंद्र तिवारी वहां के स्टेशन इंचार्ज हैं। स्टेशन कौन सा है? U P S R T C, Uttar Pradesh परिवहन निगम, है ना। उस लोहाघाट के वो इंचार्ज हैं और महाराज जी के प्रति पूरी तरह समर्पित हैं। और ये घटना है महाराज जी के मानव देह लीला के समापन के बाद की उन्नीस सौ छिहत्तर की। भुवन चंद्र जी तिवारी जी सो रहे हैं और सोते समय वही कनागतों का समय है। कनागते जानते हो ना, आए कनगते फूले कांस और बामन उले नौ नौ पांस। मालूम है ना क्या कि कनागतों में श्राद्ध किया जाता है और बामन मीन्स ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है। तो महाराज जी आते हैं और भुवन चंद तिवारी से पूछते हैं, तूने अपने पिता का श्राद्ध किया नहीं किया? चल करा देते हैं। महाराज जी सपने में जब ये कहते हैं तो थोड़ी देर में ऐसा लगता है कि वो गांव पहुंच गए हैं। अपने गांव उनका धुगोली है, अल्मोड़ा जनपद के रहने वाले हैं। तो अपने गांव धुगोली में पहुंच के पिताजी का श्राद्ध करने लगते हैं। तो श्राद्ध में सारी चीजें होती हैं, जो भी वस्त्रदान होता है, अन्नदान होता है, जन क्या क्या आपको पता होगा, तो वो सारी चीजें होती हैं। तो उसमें क्या है, देखते क्या है कि वो वस्त्र लाना भूल गए हैं। देखिए सपने में जो कुछ होता है वो ऐसा लगता है कि बिल्कुल सच में हो रहा है। अब तिवारी जी महाराज जी से कहते हैं मैं वस्त्र लेके आता हूं और फिर करता हूं। महाराज जी कहते हैं, महाराज जी खड़े हैं, मंत्रोच्चार कर रहे हैं। महाराज जी कहते हैं कि ऐसा कर, तुझे रुई है ना, रुई को कर लीजिए, पिंडदान के लिए जो कपड़े की वस्त्र की जरूरत है वहां रुई बिछा लीजिएगा। रुई बिछा लिया। महाराज जी ने अपने सानिध्य में पूरा श्राद्ध करवा दिया। और फिर जब श्राद्ध कार्यक्रम समापन की तरफ बढ़ा तो वो वस्त्र था, वो रुई थी, वो लेके और भुवन चंद तिवारी के सिर पर रख दी और आशीर्वाद दिया। जब वो आशीर्वाद दे रहे थे तभी भुवन चंद की आंख खुल गई। उन्हें अरे कल तो अमावस्या है, अंतिम श्राद्ध का अंतिम दिन होता है वो, आप गांव जाते हैं, पिताजी का श्राद्ध करते हैं विधि विधान से, और उन्हें यह आभास होता है कि महाराज जी विराजमान है हमारे इस कार्यक्रम में। तो महाराज जी ने स्वयं उपस्थित हो गए, भुवन चंद तिवारी के पिता का श्राद्ध करवा दिया और उनको व्यवहारिक रूप में जाने के लिए जगा दिया, सो रहे थे जगा दिया और धुमोली जाकर उन्होंने श्राद्ध किया। पूर्वजों, हमारे सनातन धर्म में ऐसा माना गया है कि हम पूर्वजों की आत्मा की संतुष्टि के लिए, उन्हें प्रसन्न करने के लिए हम श्राद्ध करते हैं और मेरे सरमत में भी करनी भी चाहिए, क्योंकि जो धर्म कहता है, जो व्यवस्थाएं हैं समाज में, उसको हम लेके चलते हैं। तो मित्रों, जब भी कोई कार्यक्रम करें आप महाराज को आमंत्रित करें, हम महाराज जी आपके यहाँ जरूर विराजमान होंगे। बस ध्यान रखिएगा, आते जरूर हैं लेकिन हम लोग पहचान नहीं पाते हैं। कई कथाएं हैं, फिर बताऊंगा। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं। राम राम।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारे अपडेट वीडियो आपको मिलते रहें।